तो हम लोगों ने OSI model को start किया हुआ था, जिसमें हमने OSI model का importance देखा था, network में दो type के model आपको मिलेंगे, एक है OSI model, एक TCPIP model, OSI model हमारा reference model है, और TCPIP हमारा implementation model है, OSI model को हम लोग पढ़ते हैं सिरफ और सिरफ education purpose के लिए, जहां पर हमें network के flow को detail में समझाया गया है, कैसे computer से data send होता है, और उस data के साथ background में क्या होता है, और एक कैसे receiver data को receive करता है, उस process को समझाया गया है, ठीक है, दूसरी चीज, OSI model को लेकर आने का reason यही था, कि आपके multiple vendors के जो computers हैं, वो आपस में बात कर भाएं, जैसे कि आज मैं Lenovo के computer से मैं अपने recording ले रहा हूँ, मैंने join किया हुआ है, आपने हो सकता है किसी ने phone से join किया होगा, हो सकता है किसी ने दूसरे किसी laptop से join किया होगा, तो हम अलग-अलग laptop, अलग-अलग devices दे साथ क्या कर पा रहें, communications कर पा रहें, क्यों कर पा रहें हैं, because of this OSI model, क्योंकि हमारे इस vendor ने, जिसने भी इस mobile को बनाया है, मेरे laptop को manufacture किया है, जिस भी company ने किया है, उन्होंने इस OSI model को follow किया है, उसी के बज़े से हम लोग communication कर पा रहें, चीक है, चलिए, OSI model को 1984 में launch किया गया, तो मैंने बताया था, ठीक है, जिसमें मारा पहला layer है, मारा application, OSI model आपका 7 layer architecture model है, जिसमें 7 layer होती है, application layer, presentation layer, session layer, transport layer, network layer, data link layer, and physical layer, तो application layer के बारे में हमने distance कर लिए था, application layer क्या करता है, यूजर का data वहीं पे create होता है, और application layer का main काम क्या है, कि user के बीच में, not only user, I am saying application, जो आपका application layer है, वो आपके application और network के बीच में क्या करवाता है, in track करवाता है, ताकि आप network के साथ क्या हो पाएं, connect हो पाएं, उसके लिए मैं क्या चाहिए होगा application चाहिए होगा जिससे मैं network के साथ connect हो पाऊ जैसे अगर मुझे web browser से किसी website को access करना है तो we need an application विच application I need web browser तो web browser के थूरू मैं क्या कर पा रहा हूँ network के साथ connect हो पा रहा हूँ तो मैं किसी भी website को access कर पा रहा हूँ because of this application layer protocol और applications के basis पे तो जो application layer पे आप जब data generate करते हो उसके लिए क्या होता है further protocol यूज होते हैं और वो protocol depend काता कि आप कौन सी services को basically use कर रहे हो तो application layer पे क्या यूज होती है services तो कौन-कौन सी services होती है मैं आपको बता है तक उनको प्रोटोकोल कहलो यूज है services कहलो जैसे stdp था stdps था telnet है ssh है pop3 है IMAP है इन सभी applications के बारे में हम धीरे-धीरे आगे चलके सीखेंगे लेकिन हमें यह पता होना चाहिए as of now कि application layer पे कौन से applications काम करते हैं तो presentation layer को आगे discuss करने से पहले मैं यहाँ पर application layer के कुछ applications के बारे में कुछ services के बारे में बेसिकली बता रहा हूँ या protocol कहले जी application layer protocol या आप कहले जी है इसको services कोई भी किछीज आप बोल सकते हैं तो stdp है stdps है चीक है ftp है sftp pop pop 3 बोलते हैं इसको imap smtp चीक है dns dscp telnet ssh snmp यह बहुत सारे protocols हैं इसके अलाबा भी बहुत सारे हैं यह मैंने वह protocol बताए थे जो हम regular basis पर day to day में use करते हैं ठीक है और आने वाले टाइम में इन protocols के वारे में सीखेंगे भी किस protocol का क्या concept है क्या use है उसको हम सीखेंगे आगे चलके लेकिन हमें इनके नाम पता होन पर लेर क्या करता है बात करते है next presentation layer की presentation layer देखो यह जो मैं आपको बता रहा हूं application presentation session transport layer आप कह सकते हैं यह kind of departments हैं आप इनको क्या relate कर सकते हो सीखेंगे को समझने के लिए यह kind of department हैं और every department के अंदर क्या करते हैं employees काम करते हैं इसी तरीके as जहाँ पर IT का बंदा होगा, अकाउंट का डिपार्टमेंट, जहाँ पर अकाउंट का बंदा होगा, इसी तरीके से यह जो आपका application layer है, यह department है, और इस department के ओपर जो बंदे काम करते हैं, वो ही कौन है, अब बात करते हैं, अब बात करते हैं, अब बात करते हैं, पर्जेंटेशन लेयर का काम क्या होता है, what is the use of presentation layer, presentation layer का काम होता है, convert, convert, यह भी कह सकते हो, present, present your data in a correct, in a correct format, so user and application, user and application can understand, समझते इस चीज़ को, देखो, अगर मैं बात करूँ मेरे पास दो बंदे हैं, यह एक बंदा है, इंडिया का, और यह की बंदा है, चाइनीज का, चाइना का, यह चाइना का बंदा और इंडिया का बंदा है, अब इंडिया का बंदे को सिर्फ और सिर्फ हिंदी आती है चाइना के बंदे को सिर्फ चाइनीज आती है अब अगर इंडिया वाले बंदे ने अपनी लेटर को लिखा और लेटर को लिखके क्या कर दिया सामने वाले को दे दिया हिंदी में लिखके चाइना वाला बंदा क् पढ़ पाएगा नहीं पढ़ पाएगा समझ नहीं पाएगा क्या चीज़ है उसको इंदी तो आती नहीं है चाइने वाला बंदा भी अगर अपनी चाइनीज वाले में बात करता है या कोई लेटर लिखके इंडिया वाले को देता तो वह भी समझ नहीं पाएगा क्योंकि उस और और अपनी से इसी तरीके से आपके नेटवर्क में भी जब आप डेटा को send और receive करते हो तो वो ऐसे format में होता है जो कि आपका application और यूजर application जो आप use कर रहे हो Google Chrome और यूजर जो हम है हम क्या यूज करते है application के दूर डेटा को access करते हैं तो उस डेटा को इस format में चेंज किया जाए देखो background में तो सारी चीज़ कैसे coding format में होंगी अब coding तो आपको आती नहीं है तो इसकेस में क्या करेगा presentation layer उस चीज को क्या करेगा convert कर देगा translate कर देगा in a certain format जो की एक application और यूजर समझ पाए example समझने चीज को मैं browser पे जाता हूँ और यहां पे मैंने क्या किया ध्यान सा देखना मैंने www.cisco.com करके website को type किया और मेरे पास एक खुबसूरत सा webpage आया और यहां पे क्या है एक खुबसूरत सा यहां पे कुछ text लिखे हुए हैं कुछ pictures हैं कुछ links है अगर मैं link पे click करूँ मैं दूसरे page पे च तो आप देख पा रहे हो images है text लिखा हुआ रहा है blue color में आ रहा है इस सारी चीज़े कौन कर रहा है हमारा presentation layer इस चीज में help कर रहा है presentation layer ने क्या किया है जब आपने www.cisco.com type किया तो आपके computer से request गया किसके पास Cisco के server के पास हे Cisco server मुझे आपका website को access करना है और जो Cisco का web server होगा उस में क्या होगा इस website की code पड़ी होगी यह पूरा का पूरा code पड़ा होगा वहाँ पे तो server क्या कर देगा उठा कि उस code को आपको सिस्टम को देदेगा और मेरे सिस्टम में सारा का सारा code आ गया लेकिन अगर मैं directly code को देखू तो मैं तो समझ में कुछी थुड़ी आएगा तो क्या करेगा आपका presentation layer ने उस code को translate कर दिया इस खूफसरद से web page में इसी तरीके से अगर मैं एक नया web page खोलूँ नया एक tab खोलूँ और यहाँ पे type को तो मैं youtube.com और youtube.com मैं जब type को तो यहाँ पे क्या आ रहा है एक खूफसरद सा youtube का एक video आ रहा है और यहाँ पे सारे format कैसा है data का video format में अगर इसी तरीके से मैं एक और tab खोलू और यहाँ पे लिखू गाना.com तो यहाँ पे सारा कसर जो data हो किस format में audio format में है अब गाने सुन पा रहे हो देख भी पा रहे हो कुछ video format में भी है कुछ song बिसलिए हमारा सारा कसर audio format में है तो आपका presentation layer क्या करता है आपका presentation layer आपके data को convert करता है in a correct format मे ताकि यूजर और एक application उस चीज़ को समझ पाए अगर मैं website का example हूँ तो तो ध्यान से समझना यहाँ पे क्या हुआ जब मैं अपने computer से www.cisco.com टाइप किया ध्यान से समझना यह मेरा computer है यह मेरा laptop वटेबर से मजलो यह किस से connected है internet से connected है ठीक है और internet पे कहीं पे यह क्या र cisco.com की क्या पढ़ी है website पढ़ी है और website में सारा का सारा क्या code format में पढ़ा होगा तो आपने क्या किया web browser को यूज करते हुए web browser था आपका web browser के अंदर अपने type के www.cisco.com तो आपके computer से एक request गया इसके पास और इस server ने क्या कर दिया सारा का सारा code आपको दे दिया और यह code कहां पर आ रहा है आपके application इसको रिसीब कर रहा है और आपका application के layer application layer को पर प्रजेंटेशन layer को दे दिया और presentation layer ने क्या किया उस data को convert कर दिया एक खूसर से web page में तो अगर मैं आपको दिखा हूँ इस website पर चला जाओं और उस website पर जाके मैं अगर यहां पर मैं right के लिए क यह देखो यह आपकी coding है ठीक है यह सारी coding है यह coding आपके application ने receive किया और receive करके किसको दे दिया presentation layer को ले भाई पकड़ और presentation layer ने क्या किया इसको convert कर दिया एक web page के अंतर ताकि आप उसको समझ पाए अगर आपका presentation layer इसको नहीं convert करता रहसी दे दे ताकि आप इसको समझ पात यह प्रसंटेशन व क्या को किया प्रसंटेशन ने शको को क्वर्ड कर दिया कि मिना इसको रहसी कि पाकल साथ कि है अप लेका होरा प्रिजेशन लेयर को और प्रेजेशन लेयर को इस को कर दिया उस कोड करके आपके सामने प्रूप सब्सक्राइब काम है convert your data into a correct format so that user and application देखो जो code आया है application के पास वो code उस application को पता है उस application जो है आपका web browser वो इस code को पढ़ सकता है इसलिए उसको क्या कर रहा है convert कर रहा है लेकिन आपका application उसको समझ पा रहा है तभी ठीक है तो application layer का काम data को generate करना है presentation layer का क्या है जब data receive करता है और receive करने के बाद application layer जब data रिसेट को दे लिए और presentation layer क्या करता है उसको correct form में translate का देता अगर presentation यहां पर लेइर यहां पर नहीं होता तो आपके फार्म जाप पेज़ खुलकर आ रहे हैं वो नहीं नामी है presentation आपको present करना तो वो खुषर से पेर में वर्जन कर रहा है इसके अलाबा भी presentation layer का एक और काम है पर्जेंटेशन लेर का एक और काम है सेकिंड जो काम है वो है encryption encryption and decryption कोई बताना चाहेगा what do you mean by the encryption and decryption कोई भी आप तीनों को पता है encryption और decryption का मतलब क्या होता है no encrypt का मतलब password नहीं होता encrypt का मतलब password नहीं होता और कोई ठीक है देखो encryption का मतलब होता है to convert your data into plain plain text into a cipher text what do you mean by the encryption encryption means convert convert plain text plain text into a cipher text cipher text का मतलब होता है unreadable format plain text मतलब readable और cipher text मतलब unreadable जैसे अगर मैं बात करूँ एक message है hello यह कैसा है plain text इसको convert कर दिया मैंने कुछ इस तरीके से one two dollar hash one three percentage four ky यह hello plain text है और यह जो convert हुआ इसको हम बोलेंगे cipher text तो इसको convert करने के लिए भी बहुत अलग से अलग decryption का मतलब उल्टा होता है convert यह और decryption का मतलब होता है convert cipher text into plain text मतलब अगर यह है अपका cipher text इसको convert कर दे वापिस हेलो में तो उस प्रोसेस को क्या बोलेंगे decryption encryption is a process to convert your data into plain text sorry plain text into a cipher text what do you mean the decryption convert your data cipher text into a plain text that process call is decryption तो आपका presentation layer encryption and decryption भी provide करता है लेकिन आपका presentation layer हर बार encrypt करेगा यह possible नहीं है यह depend करता है कि जो application layers पर data कौन भेज रहा है presentation layer को application layer क्या करेगा data generate करके कि इसको दे देगा presentation layer को अब presentation layer देखेगा कि data मुझे कौन से protocol ने दिया है तो जिस protocol ने दिया है वो secure है या नहीं है example हमने web browser को access किया था तो web browser को access करने के बाद हमने एक website access कर रया और web site को यह आप कहलो कि जो web का जो data है उसको access करने के लिए हमें या तो sttp या तो sttps यह दो protocol की requirement होती है तो अगर आपका data sttp के through है तो यह आपका no encryption अगर आपका sttp के through data आया है तो आपका presentation layer को encryption प्रोवाइड नहीं करेगा क्योंकि sttp protocol आपका secure protocol नहीं है अगर मैं बात करूँ sttps अगर आपका data sttps के through है तो presentation layer उसको क्या करेगा encrypt करेगा तो encryption करेगा तो सामने वाला इंक्रिप्शन करेगा तो सामने वाला इंक्रिप्शन कहां पर होता है इंक्रिप्शन होता है जो encryption होता है वो आपके sender के end पर होता है और जो decryption होता है वो आपका receiving end पे होता है बाई मैं ताला लागा जब मैं आपको कोई data भेजूँगा उसको lock करके भेजूँगा तो मैंने क्या encrypt करके भेजा जब उस data को receive आप करोगे तो decrypt करोगे खोलोगे तो encryption कहाँ पे होता है sender के end पे होता है और receiving क्या होगा डिस्क्रिप्ट होगा तो पर्जेंटेशन लेयर यह देखता है कि जो डेटा है वो किसी ने दिया है अगर डेटा आपका STTP ने दिया है तो आपने अब लग किया आया है और यहां पर क्या है स्टीटीपी एस है स्का मतलब सिक्शráde और अपका पर्जेंटेशन लेयर पे क्या प्रुवइड करेगा इनिक्रिप्टिप्शन If theurrection is o यहां पर अपर अपका इनिक्रिप्टेशन लेयर आता नहीं करता है। स्मपल सा फंडा है क्यों है प्रेजेंट करना इन इन काम है प्रोवाइड एंक्रीप्शन एंक्रीप्शन कब करेगा जब सामने वाला जो लेयर है जो जो प्रोटोकोल जिसने डेटा जनरेट करके दिया है वो कैसा है उसको पर डेपैंड करता है ठीक है किलियर हो रही चीज है सबको everyone हां जी everyone please acknowledge कि सबको किलियर हो रहा है ठीक है कोई है सबको कि अब है कि मुझे कोई प्रावलम ने रिपीट करने में लेकिन समझ में सबको आना चाहिए अगर ऐसा ना हो कि मैं आगे बढ़ता चला जो पीछे का चीज अब कुछ समझ में नहीं रहे पर पासा निए आएगा तीनी लोगो कि मज twersy में मिलनी चाहिए ठीक है क्यों कि में समझ में अगे बढ़ेंगे ताकि हम दूसरे सब के सब एक से प्लैटफॉम पर रहे paintश 12 की नटवॉकों की होता क्या दिक्कत आएगी आगे कुछ चीजे समझने में प्रॉब्लम आएगी तो इसलिए साथ में लेकर चलना है सबको ठीक है चलिए पर्सेंटेशन लेयर के बाद अगला काम है अमरा सेशन लेयर वेरी इंपोर्टेंट बाद ज्यादा नहीं क्या इसको अधे मसते हैं सेशन लेयर का काम क्या है सेशन लेयर क्या करता है एक सेगें हाँ क्रियेट कि मेंटेइन एंड टर्मिनेट अधा सेशन सेशन लेयर का काम है सेशन को क्रियेट करना सेशन को मिंटेइन रखना सेशन को टर्मिनेट करना यह काम सेशन लेयर का काम होता है और यह सेशन अपका वर्चुल सेशन होता है क्योंकि आपने www.cisco.com टाइप किया था तो आपके वेब ब्रॉजर पे Cisco के website open हो गई तो background में क्या हुआ background में आपके computer से Cisco के server के साथ क्या बन गया एक session बन गया जहां से आपका data क्या हो रहाए आ रहा है और जा रहा है destruction तो session layer क्या कर रहा है उस session को create कर रहा है ताकि data क्या हो आया जा सके जैसे आपको अगर गर से औफिस जा रहा है तो रास्ता होता है ना आपके पाद जिसके पर चलते हो तो वही काईड ओफ तिंग है वैसे वह रास्ते को हम लोग से से कंपेर नहीं करेंगा रास्ता का अलग आ जाता है लेकिन आप एजूम करो कि आपकी क्या बनी आचाहां ठीक है हम फोन करते है आप में को फोन करते हूं हम लोग बात करते हैं अब मेरी रिंग जा दिये connection हुआ तो क्या हो एक शेषन बनी हम लोग के बीच में हम तार के थूरू connected है नहीं वर्चुल क्रेक्टिविटी मनी हुए मेरे बीच में आपके मूबाइल अब के बीच में अगर मैं बात करूँ आप लोगों में से किसी ने भी अपने ब्राउजर के इस अगर मैं इस लिंक को क्लिक कर दो क्रॉस कर दो तो क्या हो जाएगा मतलब अगर मैं ब्राउजर में जहां पर मेरा लिंक चल रहा है ये वाला ये वाले मिटिंग मैं क्रॉस कर दूँगा क्या हो गया आपके साथ मेरी सेशन डिस्कनेट हो गई तो session layer का काम है create करना, create करने के उसको maintain भी रखना होता है, maintain का मतलब ऐसा नहों कि अगर आपने दो अलग-अलग session बना रखे हैं, उनका data mix हो रहा है, उनका data mix हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए, तो वो session layer इस चिसके responsibility रहती है, अभी हम देखेंगे, example, मैंने जो browser खोला हुआ तो अब देख सकते हो, मेरे बहुत सारे tab खुले होगे, जान बुच के मैंने खोला हुआ है, एक tab के ओपर क्या चल रहा है, हमारी meeting चल रही है, दूसर वाले tab में क्या चल रहा है, हमारे पास एक Cisco की website चल रही है, थर बाले वे भी हमारे पास Cisco का एक page, हमने resource खोला हुआ हो क्रॉस कर देते हैं, यहाँ पर YouTube चल रहा है, यहाँ पर Downloads, Latest करके और यह अबकर Garner.com की website चल रही है, ना हो, हो कहा रहा है, यह आपका application layer के ओपर तीन अलग-अलग tab के अंदर मैंने तीन अलग-अलग websites खोली हुई है, तीन चार्ज हो भी है, और आप देख रहे हो कि जो Google का सारा का सारा जो हमारा जो meeting जो हो रहा है, जो हमारी conversation वो इसी टाप के ओपर सारा data आ रहा है, Cisco का website इस वाले टाप में खोल रहा है, कहीं ऐसा हो रहा है कि Cisco की web page के ओपर आपको YouTube का data दिख रहा हूँ, नो, चाए YouTube के ओपर Cisco का कोई web page दिख रहा है, नो, क्या आपको Garner.com क आपके इस वाले टाप के ओपर सिसको या YouTube का data दिख रहा है, नो, वाई, विकोज session layer ने सीच को maintain किया हुआ है, आपके इस वाले टाप के ओपर सिर्फ और सिर्फ और सिरफ गाना.com का data ही आएगा, अगर आप यहाँ पे प्ले करो तो गाना.com का data ही चलेगा, YouTube आले page में क्या हुआ, कि YouTube के साथ और गाना.com के server के साथ जो session बना हुआ था, वो मैंने क्या करता है, terminate कर दिया, cross कर दिया, तो termination हो गया, तो session layer के ऊपर जब session बनता है, यह आपकी session जो होती है, वो कई बार unlimited भी होती है, कई बार यह अपने आप से भी session disconnect हो जाता है, example के लिए, आप लोगों ने कहीं न कहीं banking की services को use किया होगा, net banking वगएरा, कभी गौर कर आओगा, जब आप net banking को open करते हो, और आप log out करना भूल जाते हो, तो क्या होता है, after 5 minutes, 10 minutes, जो भी उसको पर आपकी software developer ने जो session लगाया होगा, कि आपने HDFC bank को खोला, और आपने net banking को open किया, login किया, आप log out करना भूल गए, तो उस case में क्या होगा, कि जो आपका system है, वो idle state पे चला गया, आपके system से SDFC server के ओपर कोई request अप नहीं जा रही है, और नहीं SDFC से कोई request आपके system पे आ रही है, तो SDFC server है, जो net banking को, SDFC के server है, वो देखेगा, client ने एक webpage open किया हुआ है, बट अब वह क्या करूँगा, वहाँ का session layer है, वो अपने आप से उसको क्या कर देगा, terminate कर देगा, और पांच मिनिट के बाद आपको याद आता है, मैं तो भूल गया तो उसको रिफर्ष करना, जब आप जा के उसको रिफर्ष करना, तो दिखाएगा already log out, कभी face किया होगा अपने ची यह जो डेबलपर ने उसको बनाया है, उसने इस चीज की configuration coding अगर कर रहा है, कि इतने देर तक अगर request ने जाएगे तो अपने आप से termination हो जाएगा, तो जैसे मैंने मदाद, तीन के जो अपर layer होती है, जो अपर लियर होती है, application, presentation and session यह सार का सार आपका software developer के लोग मैनेज करते हैं, तो यह आपके session layer का काम होता है, terminate करना, अगर आप Gmail खोल के बैठ जो तो Gmail का अगर पेज आपका खुला हुआ आएगा, आपने Gmail को login करके छोड़ दिया, आप दो घंटे के बाद भाद भी उसको refresh करो, आपका page वैसे ही दिखाएगा, क्योंकि Gmail का application, जो server है, उसके आपसे कर दो, और उसको करोगे तो refresh करो तो दूबरा उसी page पे आजाओगे, करके देखना, Gmail के लोग इन करके छोड़ देना, और दो घंटे के बाद उस page को refresh करना, आप उसी page पे वापिस आजाओगे, क्यों, क्योंकि आपका session क्या होगा, वापिस रिफ्रेश में से खुल गया, तो हमें क्या कर लेना है, server को termination को रहना है, तो session layer का काम है, session बनाना, बन गया, तुसको maintain भी रखना, ताकि दो अलग-अलग session mix-up ना हो, और तीसरी चीज, आपके session को terminate करना, कोई डाउट यहाँ पे किसी चीज़ को, anyone, सबको clear है, चलिए, next बढ़ते हैं, आगे, transport layer very, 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 very important, network engineer का ही layer रही है, ठीक है, जिस पे हम लोग काम करते हैं, तो आखना, कहां खुले रखना, ठीक है, transport layer का काम क्या है, देखो, यह जो layers है, हर department क्या करेगा, हर department के अंदर जो बंदा है, जो protocol है, वो अपना data generate करेगा, और अपने से नीचे वाले layer को देदेगा, और उसके बाद, दूसरा उस, तीसरे वाले layer को देदेगा, यानि यह जो layers है, application layer, presentation को देगा, presentation को देगा, session को देगा, session फिट ट्रांस्पोर्ट, अपने नीचे वाले layer को data handover करता है, देदा होता है, company में भी, एक factory में भी, जब आपने देखा होगा, एक कोई product बनता है, तो product के अलग-अलग sections होते हैं, कहीं पे cutting हो रही होती है, कहीं पे उसकी packing हो रही होती है, तो हर department का अलग-अलग work है, last में फिट हो, market में निकलता है, बिकने के लिए, लेकिन उसके market में बाहर आने से पहले, उस product के साथ different department क्या करते हैं, कोई packing कर रहा होता है, बहुत depend करता कि कौन सा product है, तो ऐसे ही, जो data आपके system से निकलेगा न, उस data के उपर भी बहुत सारी चीजे होती है, तो data application layer से कहाँ पर आएगा, presentation, presentation layer ने उसको convert किया, उसको translate किया, उसके बाद data end over कर दिया, session को उसके session बनाया, फिर session layer से data कहाँ पर आएगा, transport layer पर आएग transportation, transport layer का काम क्या है, segmentation, what do you mean by the segmentation, segmentation is a process to cut your huge data into a small small pieces, segmentation means क्या होता है, to cut your data into small small pieces, आपके जो data है ना बड़े data को, जो बड़ा data होता है, उस data को छोटे-छोटे pieces में cut करता है, and that pieces, pieces are called chunk, उन pieces को हम लोग क्या बोलते हैं, chunk बोलते हैं, तो data, session layer से आया, transport layer के अपार, अब transport layer पर जब data आता है, तो transport layer क्या करता है, उसके, छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-चोटे टुकडे कहो देता है, और उसके बाद उसको जो छुटर टुकड़े की है उस टुकड़े का नाम कहा है चंक इत्तर ची समझ मैं है सब्सक्राइब मतलब समझना चीज को समझना चीज को आपके पास एक मैसिज था यह मैसिज है हेलो हाओ आर यू यह अपका एक मैसिज है ठीक है यह क्या अपका एक डेटा है राइट है यह अपका एक डेटा है राइट है हेलो हाओ यू यह मैसिज है अब इस मैसिज को भेजना है आपको तो अप्लिकेशन लियर से आया प्रजेंटेशन के पास प्रजेंटेशन को दिया सेशन ने ट्रांस्पोर्ट लियर को यह नेटा दिया अब ट्रांस्पोर्ट लियर क्या करेगा यहां पर ट्रांस्पोर्ट layer इस message को एक बार में भेजनी पायागा क्योंकि size बहुत बड़ा है तो अब ये क्या करेगा इसके छोटे छोटे पार्ट करेगा hello को इसने क्या किया अलग किया how को इसने अलग कर लिया r को इसने अलग कर लिया और you को इसने मैंने क्या किया इनके छोटे छोटे टुकडे कर दिया ध्यान से तुटे छोटे पार्ट में से टिवाईड कर दिया मांगे छोटे यह कंप्यूटर था इस computer ने यह sender था, यह just sender, यह sender है और यह सामने receiver है, यह sender है, यह receiver है, अब sender के जो application, presentation layer, sorry, जो transport layer है उसने क्या किया, छोटी छोटी पार्ट में divide किया, इसके बाद इस part को इसने send कर दिया, यह आया, इसके बाद data है, इस तरीके से, अब यह receiver है, जब इसने data को receive किया, छोटी पार्ट में, अब इसको क्या करेगा, बाप इससे, rearrange करेगा, सामने वाले sender ने क्या कि segment किया, segmentation किया, segmentation का मतलब क्या, it's a cut your data into a small small pieces, छोटी पीसी में किया, और सामने वाले को बेद दिया, अब सामने वाले ने क्या किया, data को receive किया, देखो, OSI model के अंदर ये चीज़ हम नहीं करेंगे कोई चीज, हम ये चीज़े नहीं करेंगे, ये सारी चीज़े अपने आप हो रही हैं, ध्यान से समझना, ये जो चीज़े हैं ये अपने आप हो रही हैं, background में अपने हैं, हम सिरफ process को समझ रहें कि action में data कैसे जाता और गोई से model के अंदर जो layer से कैसे काम करती हैं, ये अपने आप काम करती हैं, आपको नहीं बोलना कि एक को presentation layer को बोलना नहीं है, कि data convert करके दो, ये आपको नहीं करना convert, आपके computer system में ये application layer से लेके जो अपकी total जो physical layer, ये सारी layers अपने आप होती हैं, और ये layers अपने आप से ये काम करती हैं, तो आपको कुछ नहीं करना है सकंदर, सरा मन प्रोसेस को समझ रहे हैं, तो receiver ने क्या किया, ये छोट छोटे टुकडे receive किये, receive करने के बाद, अब ही सामने क्या करेगा, receiver इसको rearrange करेगा, लेकिन अब यहाँ पर problem है, इस data को मैं कैसे receive, देखो ऐसा receiver ने you को पहले receive किया, बाद में question mark को, फिर how को receive किया, फिर hello for last में r आया, ऐसे आया ये, अलग-अलग pieces, जो थे, अलग-अलग time duration में आया, अब यहाँ पर receiver ना परिशान हो जाएगा, इस data को recall करने के लिए, मतलब rearrange करने के लिए, not recall, rearrange करने के लिए, simple sum आपके साथ भी बताता है, यह आप हो, यह आप हो, और आपका manager बोलता है, कि आपना यह 100 page की एक book है, यह 100 page की, एक book है, बट यह book नहीं है, यह 100 page का क्या है, एक book है, मतलब, यह अलग-अलग pages है, यह bind नहीं है, बुक नहीं है, अलग-अलग 100 pages है, यह 100 pages का क्या है, इस book ह और यह बोलता है कि इन pages को क्या कर ले जाओ, binding करा के ले कर आओ, market से, और आप क्या करते हो, इस book को उठाते हो, और ले के चले जाते हो, रस्ते में क्या होता है, आपके हाथ से, by mistake ये गलती से गिर जाता है, और 100 पे बिखर जाते है रस्ते में, अब आप क्या करोगे, उसको बापिस से, समेट होगे, लेकिन, आप उनको कैसे समेट होगे, बता हो जड़ा, अगर आपको कैसे बता लगा, ये, ये मेरा, पहले आएगा, फिर इस फाले page को लखेंगे, कैसे रखोगे, कैसे करोगे इस चीज को, आपके पास 100 pages, 100-100 page का पनना है, वो गिर जाता है, उन 100 page को बापिस से ठीक करके लगाना, arrange करके, कैसे लगाओ, arrange करके, क्या देखके arrange करोगे, बताओ, नई, कैसे करोगे, अगर करना पड़ जाए तो, अब page तो उठाओगे न, page गिर गए, आप, ये, ये, नमबरिंग कर सकरो न, तो numbering system कहीं न, कहीं आपकी help करेगा, गिर भी ग हमें पता है कि में उसमें page number है, तो page number है, ऐसे ही, अगर receiver ने इस data को receive किया, तो receiver को कैसे बता लगेगा, कौन सा segment पहले, कौन सा, चंग पहले लगाना है, पहले hello है, फिर how है, फिर r है, फिर u है, कैसे, because of the sequence number, ये सुननो, तो presentation layer का, sorry, बार बार presentation बोलता हम, sorry, transport layer का काम, दूसरा काम क्या है, second जो task है, हुए sequencing, क्या काम है, sequencing, sequencing, आपके जो भी data है ना, उसको क्या करेगा, छोड़ोड़े पार्ट में डिवाइड करके, उसको क्या करेगा, उसके सिक्वेंस नंबर लगाएगा, ताकि receiving end में जब data को receive किया जाए, उसको sequence wise क्या किया आपका यह data था, hello, how, are, you, कोश्रमा, यह आपका data, अलग-अलग उसने पाट किया, ठीक है, अब यहाँ पर क्या करेगा, यह sequence नंबर लगा देगा, इसका के, यह पहला sequence नंबर है, out of five, total कितने piece है आपके पास, पांच, यह पांच वे का कौन सा भाग है, एक, यह भी तो प वेट करेगा, अभी और आ सकता है, और आ सकता है, नहीं आएगा न, उसको पता है, पांच वे का पहला भाग है, तो पांच वे का पांच वे भाग रिसीव करेगा, तो समझ में आजगा, total five segment आने मेरे पास, इससे क्या पता लगेगा, उसको, कितने packet उसने रिसीव करने है, पांच, total, जिसमें से ये कौन सा भाग है, पहला भाग है, तो आपके इसमें sequencing का concept होता है, तो ये second out of five है, ये third out of five है, ये four out of five है, ये five out of five है, अब data जब ये हाँ पर रिसीव करेगा, मान कि जो उसने पहले how को रिसीव किया, तो इसने r को रिसीव किया, फिर उसने hello रिसी किया, तो इसको पता है, पहले मुझे hello को लगाना है, फिर how को लगाना है, फिर r को लगाना है, फिर you को लगाना है, फिर you को लगाना है, फिर इस question mark को लगाना, समझ माया है ना, ये सुननो, sequence number के बज़े से, तो आपका transport layer जब भी छोड़ेड़ pieces करता है, उसके उस pieces के data को छोड़े पार्ट में divide करना, साथ में उसके साथ क्या कर देना, उसको एक sequence number लगा देना, ताकि receiving end पे data को दो बार से rearrange किया जा सके, समझ में आ रहा है, yes or no everyone, समझ में आ है सबको, सबको, सत्यम आपकी भी, ओके, गौरव आपको भी आ है समझ में, ठीक है, चलिए, तो transport layer का काम, एक तो segmentation, दूसरा sequencing, तीस तरह क्या करता है, और समझते हैं, देखो, आपका ट्रांस्पोर्ट लेयर जो है, इसमें दो protocol है, जो काम करते हैं, TCP निन, UDP, TCP के फिरों है, चल्सपोर्ट लेयर, स्वडि आउरे, शौरी, ठास्शας पार्पान था नियूमaware रोर्ड पार्सपोर्ड लेयर हो ताम आपकी, एंड यूडीपी का है यूजर डेटाग्राम प्रोडोकोल यह वो दो प्रोडोकोल हैं या यह कहलो कि यह दो बंदे हैं जो कि आपकी डेटा को हेल्प करेंगे ले जाने के लिए तरिकर से चिक हैं और आपकी डेटा को Reliability Provide करेंगे या Unreliable जोभी अब देखेंग इसके वारले में क्या differences है तो Transport Layer पे यह दो प्रोडोकोल है जो basically क्या करेंगे आपके डेटा को control करेंगे क्या करेंगे वो देखेंगे अभी किस तरह से करते हैं चीक है TCP and UDP अब आपके data को TCP लेकर जाने वाला है या UDP लेकर जाने वाला है यह depend करता है आपके application layer के उपर देखो transport layer पर यह दो बंदे हैं जो कि आपके data को आगे further carry करेंगे यह मान के चलो TCP and UDP अब TCP के through data जाएगा या UDP के through data जाएगा यह further depend करता है आपकी service के उपर जो आपने application layer के उपर use किया हुआ है चीक है तो मैं कुछ आपको TCP and UDP के कुछ protocols के नाम लिखवा रहा हूँ जो TCP based and UDP based है अगर मैं बात करूँ यहाँ पर TCP की और यहाँ बात करूँ UDP की मैंने आपको application layer पे बहुत सारे प्रोटोकोल लिखवाए थे STTP, STELNET, DNS, DSCP यह ना इस सारे के सारे प्रोटोकोल या तो TCP based होते हैं या तो UDP based ऐसे बोलाता है इस application based on TCP इस application based on UDP इसका मतलब क्या है इसका मतलब उस data को carry करके कौन लेके जागा वो TCP है तो UDP तो TCP based protocol कौन कौन से होते हैं STTP, यह fix हैं आप इसको change नहीं कर सकते यह पहले से predefined है STTP, STTP-S, FTP, SFTP, TELNET, SSH यह सारे protocols है, POP, SMTP, IMAP यह सारे protocols कैसे हैं TCP based protocol है UDP based protocol कौन से है DNS sometime I will say TCP अंदर भी हमारा DNS आता है लेकिन UDP के ओपर जो pure DNS है वो UDP based होता है देखेंगा आगे चलके DSCP SNMP RIP यह वह सारे protocols है और भी हो सकते लेकिन हमें फर्दर यह लिखें तो यह वो protocol है जो कि TCP based है तो UDP based है अभी इनको समझने से पहले थोड़ा सा हम लोग TCP और UDP के बारे में थोड़ा सा different दोनों में क्या है उसको समझते है पहले ठीक है उसके बाद further मैं इन के उपर आऊँगा इन प्रोटोकोल के उपर STGP based है तो TCP based है रखती है तो सबसे major point discuss करेंगे TCP और UDP के बारे में differences और interview perspective से बहुत important question नहीं है आप से interviewer जो है TCP और UDP के बारे में पूछेगा ही पूछेगा जयान रखना अगर आप interview दे रहे जारे हो networking का TCP और UDP के बारे में आपको पूछेगा ही पूछेगा बहुत important protocol होते हैं यह इसे लिए चीक है तो difference between TCP और UDP इसके अबार में लिखवा रहा हूँ यहाँ पर TCP यहाँ पर UDP full form मैं लिखवा चुका हूँ transmission control protocol, UDP is a user datagram protocol पहला different TCP और UDP के बीच में TCP is a connection oriented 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 protocol पहले में difference लिखवा देता हूँ फिर इनके meanings भी बताऊंगा connection oriented का मतलब क्या है ठीक है second UDP is a connection less protocol it's a connection less protocol वो connection oriented है यह connection less है आपको अगर कोई interview में पूछा तो आप यह points अराम से बता सकते हों ठीक है लेकिन इन points को पर अगर कोई बात नहीं वापिस आ जाएंगे दाने दो अगर इन points को अगर आप बताते हों इंटर्व्यू के अंदर तो आपकी यह points आप अराम से बता सकते हों लेकिन अगर इन points को अपर किसी ने दुबारा से cross question पूछी ले तो उसका भी answer आपको आना चाहिए तो वो भी बारे में आपको डिसस करेंगे तो आप इसलिए इन points को detail में डिसस करेंगे ठीक है ओके TCP प्रोवाइड एकनॉलेजमेंट और UDP यह पहला नंबर है यह दूसर नंबर है no acknowledgement ठीक है तीसरा point TCP is a reliable protocol but UDP is unreliable right चौथा TCP is a slow protocol TCP is a एक सेकंद आप TCP is a slow protocol fourth UDP is a fast protocol right तो यह कुछ डिफरेंसेज है right hello तपन आप आगे ठीक है क्या हो गया था ओक ओक नहीं हो सकता है कि आपका डिसकनेट हो गया और नेटफरक का हो ठीक है चलिए कोई बात नहीं स्टार्ट करते है ओके ठीक है उसके बाद पांचवर पॉइंट है TCP का जो हेडर साइज है अभी हेडर क्या होता आगे चल के देखेंगे वट वाट वीमीन वट वीमीन भाई कनेक्शन ओर्षेंटेट connection oriented का मतलब होता है perform three way handshake बहुत important point आई है connection oriented अगर आप किसी को बोलते हो it's a connection oriented protocol TCP is a connection oriented protocol तो connection oriented का मतलब होता है it's perform three way handshake three way handshake इसका मतलब क्या होता है three way handshake को perform करने से पहले मैं एक बात बताना चाहता हूँ जैसे हम लोग join होते हैं तो याद होता होगा जब भी मैं join करता हूँ तो आप लोग को से एक चीज जरूर पूछता हूँ क्या आप लोग को मेरी आवाज आ रही है आप लोग acknowledgement करते हो आप लोग को मेरी screen आ रही है आप करते हो, तब हम क्या करते हैं, मैं अपनी lecture डिलिवर करता हूं, अगर मैं यह चीज ना पूछ तो मुझे कैसे बता लगया कि हम लोग connected हैं? और मुझे यह चीज पता ही नहीं कि हम लोग connect इसी तरीके से जब आप किसी से फोन पर भी बात करते हो, सामने वाला फोन उठाते हैं बोलता है हेलो, उस हेलो का मतलब यह नहीं हो आप से पोल रहा है कि कैसे हो आप हेलो हावरी हो वाला हेलो नहीं है वो हेलो एक common word है कि मैंने हेलो बोला, सामने वाला हेलो बोलेगा तो हम connect हो गए, तब हम बात करना शुरू करते हैं, तो पहले हम क्या करते हैं, एक confirmation लेते हैं, उसके बाद ही हम अपनी information को देते हैं, तो network में भी जब एक computer से दूसरे computer में data जाता है, तो computer जब data भेजता है, तो उसको ये पता होना चाहिए, कि जो मैं data network में सामने वाले को दे रहा हूँ, वो receive कर भी रहा है या नहीं कर रहा है, मैं उससे connected हूँ या नहीं हूँ, वो network में live है या नहीं है, ये तो पता होना चाहिए ना, तभी तो मैं data भेजोंगा तो उसके लिए क्या करोगे आप एक 3-way handshake perform करोगे डेटा को actual data मान के चलो आपके पास एक file पढ़ी है एक movie पढ़ी है उस movie को भेजने से पहले आप क्या करोगे एक 3-way handshake perform करोगे एक virtual connection स्टैब्लिश करोगे और वो virtual connection स्टैब्लिश होने के बाद ही आप डेटा भेजोगे तो इसी को बोलते है 3-way handshake कैसे होता उसको समझते हैं तो एक होता आपका client और एक होता आपका server क्लाइंट सर्वर क्या होता है आपको पता होगा client जो services को यूज करता है और server वो है जो services देता है आप एक restaurant में जाते हो as a customer और आप क्या करते हो खाना order करते हो तो आपने क्या किया आपने खाना order क्या request किया तो आप client हुए और जो waiter आपके लिए खाना लेकर आ रहा है वो provide कर आपको services दे रहा है तो server वो जो अपनी services देता है और client वो services को use करता है आपका web server था और आप क्या कर रहे तो उस website को use कर रहे थे अपनी information लेने के लिए कुछ information लेने के लिए कुछ भी information देने के लिए whatever तो web server क्या कर रहा है आपको क्या करता है एक packet बेज़ता है मैं बता रहा हूँ यह अपर three wind शेक प्रोसेस बता रहा हूं मैं भी आप लोग को अभी मैं आपको three wind शेक प्रोसेस बता रहा हूँ सबसे पहले क्या करता आपका जो server है न, वो बदले में आपके client को एक sin प्लस एक बेजता है, अभी बैस समझा दूँँ इसका मतलब क्या है, sin प्लस एक, एक मतलब acknowledgement, और client बदले में क्या बेजता है, acknowledgement, अब समझते इसका मतलब क्या है, क्यों यह हुआ, देखो, client क्या करेगा, sin packet बेज़ेगा, sin का मतलब पता क्या है, एक चुर्म में यह बोल रहा है, his server, क्या लो कि यह से बोल रहा है, hello server, I want to, talk to you, अब यह मान के चलो, ऐसा बोल रहा है, server को एक sin request बेज रहा है, इसका मतलब client बोल रहा है, hey server भाई, मुझे आपसे बात करनी है, अब अगर server आपसे बात करने के लिए interest होगा, तो बदले में आपको क्या packet बेज़ेगा, sin plus acknowledgement, अगर server आपसे बात करने में इच्छा होगा, तो वो क्या बेज़ेगा, sin plus act, acknowledgement का मतलब क्या है, कि जो आपने उससे बोला, hello server, I want to talk to you, उसके बदले में, server ने क्या बेजा, एक acknowledgement बेजी, इसका मतलब, okay, मुझे इसका आपको answer किया, जो acknowledgement जो देख रहा है, AC की जो लिखे वे आ रहा है, उसके अंदर, message के अंदर, इसका मतलब, जो आपने sin बेजा ना, उसका यह answer कर रहा है, sin बेजा client ने बोला, I want to talk to you, तो बदले में, server ने क्या बोला, okay, अब वो okay तो नहीं बोल सकता ना, उसने acknowledgement बेज़ दिया, और उसके बाद, server ने भी अपना एक sin packet बेजा, इस server भी बोल रहा है, इस server बोल रहा है, इस sin में, client, hey client, I want to talk to you also, I want to, talk to you, also, मैं भी आपसे बात करना चाहता हूं, तो client ने क्या बेज़ दिया, ओके, जब यह तीन packet successfully exchange हो जाएंगे, तो आपके बीच में, और server के बीच में क्या हो जाएगा, एक connection establish हो जाएगा, क्या हो जाएगा, connection, establish, उसके बाद, यह अपना data और send or receive करेंगे, लेकिन data, send receive करने से पहले, यह perform हरवार होगा, और don't worry मैं आपको यह चीज़ करके दिखाऊँगा, with practical, don't worry, आने वाले time में हम इसको practically proof करेंगे, मैं ऐसे ही नहीं बोल रहाँ सारी चीज़ें, तो sin, sin plus act, और act, यह तीन packet exchange होते हैं, during the three-way handshake, sin का मतलब है, I want to talk to you, sin plus act मतलब है, कि act मतलब कि मैं okay, और अपना sin का मतलब भेद दे कि मैं भी आपसे बात करना चाहता हूँ, तो बदले मैं क्लाइन ने क्या भीजा, ओके, अब यही चीज़ अगर आप Google पे चले जाओ, three-way handshake लिखो यहाँ पे, TCP three-way handshake, image पे चलते हैं लोग directly, और यहाँ पे आपको इस तरीके से मिल जाएगा, यह देखो, यह दो user ने बात करना चाहते हैं, इसने sin भेजा, बदले में sin plus act भेजा, और इसने acknowledgement भेजी, आप यह देख सकते हो सामने लिखा हुआ रहा है, यहाँ पे भी आपको दिख रहा होगा, यह देखो, sin, sin plus act and act, ठीक है, इसमें बहुत सारी चीज़े होते हैं, sequence number, acknowledgement number, वो हम लोग आगे देख सस करेंगे, यह देखो यहाँ पे भी, client and server, लिखा न, TCP server, TCP client, इसने sin packet भेजा, green वाले भेजा, न, sin भेजा, sin plus act भेजा, और act में भेजा, तो यह process आपका, हर बार होगा, जब TCP के दूर्ट डेटा जाएगा, समझ में आ रहा है, yes और no, yes और no, कोई है, जिसको समझ में नाया हूँ, तपन आपको समझ में आया, repeat करने शुरूद तो नहीं है, अरे बताओ, ठीक है, देखो, हम लोग, TCP based correction पर काम कर रहे हैं, मैं यह चाहता हूँ, देखो मुझे UDP में अगर बन के तो आपको प्रॉब्लम आ जाएगी, मुझे TCP बने रहने तो, TCP का मतलब है कि, मैं आपसे जब कुछ सी पूस्ता हूँ, कि आपको समझ में आ रहा है, तो मैं क्या चाहरा हूँ, आपसे एक अनौलेजमेंट चाहरा हूँ, आप अगर नहीं आंसर करता हूँ, मैं बार बार पूस्ता हूँ, क्यों TCP ऐसे काम करता है, मतलब मैं अपनी behavior को भी TCP तर लेकर आ रहा हूँ, कि मैं आपसे confirmation, क्योंकि मैं क्या गया रहा हूँ, कि आपसे confirmation दूँ, कि आप कुछ यह समझ में आ रही कि नहीं आ रही है, ठीक है, तो TCP-based, जब भी कोई connection बनता है, उसमें पहले 3-way end-shake perform होगा, उसके बाद data जाएगा, ठीक है, इसलिए TCP को आप लोग क्या बोलते है, connection-oriented protocol, ठीक है, UDP का मतलब है, कि it's a connection-less protocol, UDP का है, उसका connection-less है, तो मतलब है, no 3-way handshake, इसमें कोई handshake नहीं होगा perform, ठीक है, तो मैंने इसलिए लिखा, यहाँ पर TCB क्या करता है, acknowledgement प्रोवाइड करता है, TCB acknowledgement प्रोवाइड करता है, इसलिए TCB क्या है, reliable protocol है, TCB कैसा है, reliable, reliable का मतलब समझते हो, कि data जो आना, guarantee deliver होगा, अगर मैंने एक data भेजा है, TCB कितरू, वो 100% guarantee deliver होगा, कैसे confirm करूँ कि, मैं data guarantee है, data deliver होगा, because, आप अपने answer क्या दोगे, एक confirmation दोगे, acknowledgement दोगे न, उसी को तो हम लोग, तभी तो reliable बोल रहे हैं, TCB reliable क्यों है, because of acknowledgement, तो अगर आपको, कोई पूच्टा interview करने, TCB जा connection, oriented protocol, तभी तो अब बोलोगे, कि, what do you mean by the connection oriented, तभी बोल सकते हो, it performs 3B and check, that is why, आपने बोला, TCB reliable protocol है, तो उसने पूच लिया, कि क्यों reliable है, वाई reliable, तभी बोल सकते हो, क्योंकि, TCB के अंदर, acknowledgement का concept है, because of the acknowledgement, TCB is the reliable, क्योंकि, अगर मैंने एक डेटा आपको भेजा, समझा, आपको रिसीव नहीं हुआ, तो रिसीव नहीं हुआ, तो आप एक्नोलिजमेंट नहीं दोगे, और आप एक्नोलिजमेंट नहीं दोगे, तो मुझे कोई एक्नोलिजमेंट रिसीव नहीं होगी, तो मैं सरा समझ जाओंगा, जब आप से नहीं देता मैं क्या कर दा उस मैसेज को बार-बार आपको बेज रहा था बार-बार पूछ रहा था देखो इसमे अकoss इसमे अकॉलिजमेंट भी नहीं है कोई जब अकनॉलिजमेंट भी नहीं है तो कहे का reliable unreliable है unreliable का मतलब है कि अगर UDP के दिएटा जाएगा ना आपको मिले ना मिले मेरे कोई सिर्दत दे नहीं है आपके मरजी मतलब मैंने क्या किया मेरे वलोग के साथ मैं सारे काम करता है मद भी क्या है उन्रैटा रहता है कोई CH3 star नहीं है कोई अक्रॉलजमेंट नहुंगा मैं और इर्कलिटा क्या करो कुँए बेचता रहूँगा जब अक्रॉलजमेंट इन दूल ले रहा हूं तो मतलब UDP지도 olabilir जाता वो कुछ डिट आपका UDP भी लेके जाता है तो क्यों होता ऐसा थोड़ा इस चीज को समझते हैं देखो मान के चलो समझना चीज को ये मैं हूँ ये गौरव है मैं गौरव को WhatsApp कॉल कर रहा हूँ हम लोग WhatsApp कॉल के दुरू आपस में connected है बात कर रहे हैं अब गौरव ने मेरे से कुछ चीज़े बोली उस टाइम पर क्या हूँ मेरा network disturb हो गया अब जितने time तक वो disturb रहेगा उतने तब तक मेरी उसको आवाज ने मिलेगी या मेरे को उसकी बास ने मिलेगी उसके बाद दुबार से connect हुए लेकिन जिस time में थोड़ा दरे के लिए disconnect हुआ था उस time तक का जो data था वो क्या हो गया miss तो क्या ऐसा होता है आपको कभी देखा कभी कि मैं आपसे बात कर रहा हूँ जिससे मैं बोल रहा हूँ बोल रहा हूँ बोल रहा हूँ आप बीच में disconnect हो गए कुछ network में disturbance आया लेकिन जो मैंने बाते उस time पे बोली थी जिस time में miss हो गया था क्या हूँ जैसे आप connect हो तो दुबारा सुनने को मिलता आपको अपने आपसे मिलता है कि नहीं मिलता पहले बताईए कि नहीं मिलता ना आप लोग phone पे भी जाब बात करते हो बात करते हैं वो बीच में बात चली गई मिस हो गया समझना चीज को हम दोनों voice over call पे हैं जब हम बात करें बीच में क्या हुआ network में glitch आया उस time हमारा क्या हुआ सारा बीच में जितनी भी गन्वर्शन जी वो ड्रॉप हो गई और अगर ऐसा होता कि जैसे दुबारा सा connected वे Kyopman इन बोला वह दुबादा गया उसका मतलब कुछ रहेगा को समझ मैं आःका क्या होगा जैसे मैंने बोला गौरप आप कैसे हो आज क्यूं नहीं आए लेकिन गौरप आप कैसे हो वाला कंट गया और क्यों बाकी वाला बाट चला गया लेकिन दुबारा से जब हम connect है तो गौरफ कैसे वर्ड वाला पहले जाएगा नहीं जाएगा अगर ऐसा होता तो आपकी network conversation जो होती हो एकदम बातों की meaning की कुछ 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 और निकल जाएगे तो इसलिए जब हम लोग voice over call पे होते हैं live streaming कर रहे होते हैं online जब live game खेल रहे होते हैं या real match जब हम लोग real time match देख रहे होते हैं या हम लोग जो real news देख रहे होते हैं जो live चल दे होते हैं वो सारा का सारा data आपका UDP based होता है क्योंकि आपको क्या चाहिए अगर मान के चलो अगर आपको live streaming match देख रहे हो एक बंदे ने बॉल कराई और बॉल को पांच मिन्ट के बाद आपको देख रहे हैं उसका मतलब है कुछ नहीं है ना आप तो चाहते हो कि जिस टाइम वो बंदा बॉली करा मुझे वो आपको इमिडेटली उची दिखनी चाहिए आप गेम खेल रहे हो आपको कैसा लगेगा जब आप किसी जाब बात कर रहे हो हेलो हावर यू उसको दो मिंट के बाद वो मैसेज पहुंच रहे है तो आपको कैसे यह फास कंवर्शेशन चीए तो यूडीप को इसलिए डिजाइन किया गया जहां पर लाइब स्ट्रीमिंग का डेटा जो ट्रेवल करेगा वो सारका सारका ऐसा होगा यूडीप बेस्ट होगा लेकिन जैसे जो रियल टाइम डेटा होगा कोई फाइल है आपने देखा होगा आपने अगर जीमेल से किसी को मेल करो अगर उसका मेल अड्रस गलत है तो वो अपको रिपलाई में को एरर मिलता एक या तो अड्रस नॉट फाउंड है ना ऐसका कि कुछ मेर देता इसका मतलब क्या हुआ वो टीसीपी बेस्ट है तभी तो आपका उस आपको एक रिपलाई मिला आपको एकनोलजमें मिला वो डेटा एक्च्व में डिलीवर नहीं हुआ एड्रस गलत था हाँ तो उसको सुना ही नहीं देगा कि उस टेम पे नेटफर्क लिस था यूडिपी ने दुबारा ट्रांसमेशन किया नहीं तो जो आपका लाइब स्ट है यह प्रॉट के लिए टेसीप जो आपकी डेटा होगी वो अपकी रिलाइबल होगी और यूडिपी बेज़ रहो इसके लिए मतलब इसलिए टीप के अंडर अक्नुलिवेंट है उसको वेट करना पर रहा आ अक्नुलिजमेंट के लिए मैं डेटा बहेज रहा हूँ आप तो यह हुआ हमारा connection less connection oriented का मतलब समझ में आया है कि TCP में connection acknowledgement है UDP में कोई acknowledgement नहीं है TCP reliable है क्योंकि because of acknowledgement यहां पर कोई acknowledgement नहीं है तो यह unreliable हुआ TCP fast है sorry slow है क्यों है क्योंकि इसको क्योंकि वेट करना पड़ रहा है और UDP fast है because of the क्योंकि वेट नहीं करना पड़ रहा है TCP का header size 20 byte का है 20 byte का मतलब है header size का मतलब समझो अभी हम आगे समझेंगे यह TCP का cover लगेगा जो यह आपके differences थे TCP and UDP के बारे में ठीक है अभी इसमें transport layer में 3-4 point और है मैं अभी distance नहीं करूँगा पहले आप इतने से को cover करो यानि next class में हम इसको continue करेंगे अगर इहां तक अगर आप लोग को कोई doubt है कुछ समझ में नहीं आया तो you can ask any doubt till the point किसी point में doubt है हां जी everyone everyone is done clear है आपको ठीक है क्या आप लोग यह हम नहीं बताएंगे जिसमें protocol को design किया है ना DNS को मैंने तो नहीं बनाए ना DNS protocol है जो कि जिसने DNS protocol को design किया उसने इस डिसाइड किया कि यह UDP based होगा यह application layer पर बनती है इस और नो यह application layer के protocol है जो कि TCP यूज़ करता है तो जो application layer पर जो application मनाता है उसकी response किस को होती है तो जो software डबलब पर इस application को या इस protocol को जब design किया जाता है तो यह चीज़ पहले से predefined होती है यह UDP based होगी यह fix है कि आप खाना किससे खाते हो हाथ से खाता हो पैरों से खाते हो अगर किसी को किक करना तो कैसे करता है पैरों से करते हो क्या आपने कभी किक हाथों से करी है क्या आपने खाना कभी परों से खाया है नहीं न यह predefined है वहले से यह सब्सक्राइब यह जो प्रोटोकोल्स है यह तो आज आप क्या करना एक आपको हमबग दे रहा हूं आज आप Google पे जाना सर्च करना TCP बेस प्रोटोकोल नेम मैंने जो बताया है इनके अलाबा दस प्रोटोकोल आप लिख रहा ना मिले को बता ना है आप लोगो परसू के लास जब मुझे जॉइन करोगे तो आप तीनों का यह काम आज का हमबग है आप लोग गूगल पे जाओगे और लिखोगे TCP बेस प्रोटोकोल नेम तो बहुत सारे नाम आएंगे इनके अलाबा वो दस नाम आपको दोड़ने हैं ऐसे ही आप UDP के अंदर जो मैंने नाम लखा है इनके अलाबा दस नाम आप UDP के लिख के लाओगे यह आपका होमबग है अपने दिमाग को भी काम पे लगाना है आप ठीक है यह करके लाओगे ठीक है यह करके लाना तो आपको पता लग जागा दो यह पहले से प्रीडिफाइंड है आप गूगल में किसी भी आर्टिकल में खुल लेना ऐसा कहीं नहीं मिलेगा कि TCP के अंदर STTP दिया है कहीं पर आपको UDP में STTP दिखा ऐसा नहीं मिलेगा दो कि TCP में STTP भी है तो यह पहले से प्रीडिफाइंड है और यह आप नहीं डिसाइड करोगे यह अपने आप से प्रीडिफाइंड है अभी हम लोग ठोटिकल कॉंसेप को समझ रहे हैं अभी हम इन चीजों को आगे जब बार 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 पढ़ेंगे तो टैक्टिकल देख पर काम करेंगे ना तो अपने आप चीजे समझ में आनी शुरू हो जाएंगे जब आप किसी कंपनी में पहली पहली बार जाते हो तो आपको काम समझ में नहीं आता है आपको बताया जाता है ऐसे करना है फिर आप उस काम को एक दिन करते हो दो दिन करते हो तीन दिन करते हो और लोग हो चातिनकाट्यादों दस दिनकाटते उसके बाद आप उनको उसकाम कि पर एक्सपर्ट ऑजा तो वह पर अपको आने लगता है इसी तरी किसे जब आप कोई नवी ही चीजव को नई चीज सीखते हो तो वो चीजों को सीखने के लिए आपको बार बार को सुनना है और जैसे आप सुनते रहोगे और करते रहोगे चीजों के उपर काम करते रहेंगे हम लोग आगे से रहेंगे प्राक्टिकल कराओं आप लोगो आप खुछ से प्राक्टिकल करोगे तो यह चीज अपने आप से संबंद में आनी शुरू हो जाए झाल झाल